जयनगर प्रखंड में अभी हम हैं। जयनगर प्रखंड के कमला पूरब में अगर जाते हैं तो एक पंचायत है पड़वा बेलही पंचायत। तो पड़वा बेलही पंचायत के जो निर्वाचित सरपंच साहब हैं उनके पास हम हैं, उन्हीं के आवास पर हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं। तो सरपंच महोदय अभी हमारे साथ है, तो उनसे बात करेंगे कि लगभग एक वर्ष हुआ है अभी इनका कार्यकाल का। तो एक वर्षों में उन्होंने क्षेत्र के लिए अगर लोगों की कोई समस्या रही हो तो उसका निदान कैसे किया, इसके अतिरिक्त ये भी जानेंगे कि उनका राजनीतिक जीवन क्या रहा है, सार्वजनिक जीवन क्या रहा है। तो सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
मेरा नाम रामावतार ठाकुर, सरपंच पड़वा बेलही पंचायत के हैं।
निर्वाचित जी।
हमने निर्वाचित
एक साल में आप क्या क्या काम किए हैं? लोग अगर आपके पास आते होंगे तो आप कैसे कैसे निराकरण उनका करते हैं?
एक साल में अभी एक साल हुआ है फिलहाल, लेकिन हमारे यहाँ लोग तो कार्य के लिए आते हैं, लेकिन हमारा कार्य तो विकास का नहीं है, लेकिन न्याय का है।
जी।
लेकिन न्याय के मामले में हम हमारे पंचायत वासी से आपने पूछ सकते हैं जो कितना तक सीमा पार कर दिए हैं। हमारा एकदम पूरा ये इच्छा है जो कोई भी व्यक्ति को हमने कोर्ट मुकदमा के अंदर नहीं जाने दें।
हाँ, आपका काम भी है कि आपसे विकास रिलेटेड सवाल नहीं पूछेंगे कि विकास हुआ है या नहीं, वो तो मुखिया जी से सवाल होगा। यह है कि अगर किन्हीं को न्याय संबंधी कोई समस्या हो, उन, उनका जिम्मा आपके ऊपर है। तो अगर कोई आते हैं, कोई अगर कमजोर है, कोई दबंगों द्वारा सताया जा रहा है या किसी तरह की समस्या हो सकता है, तो उनको आप कैसे सहानुभूति देते हैं या उनके पक्ष में कैसे खड़े होते हैं या न्याय सत्य के साथ कैसे खड़े होते हैं?
तो हमने उस कोई भी दबंग व्यक्ति उस किसी को दबाना चाहते हैं, लेकिन उसके बारे में जहाँ तक हमको होता है नहीं अपने से तो किसी दूसरे का भी सहारे लेकर के, तीसरे का भी सहारे लेकर के उनको समस्या का निदान कर ही देता हूँ। ये मेरा अप, अपना अंतिम इच्छा रहता है और करता हूँ।
मतलब क्षेत्र में शांति बना रहे आपके पंचायत में, ये आपका उद्देश्य रहा।
हाँ, यही उद्देश्य मेरा रहता है। क्षेत्र मेरा पूरा शांतिपूर्वक रहे ताकि ये ना आभास हो हमारे पंचायत वासियों को किसी भी तरह का दिक्कत हो।
अब आपसे ये जानेंगे कि आपका सामाजिक जीवन क्या रहा, राजनीतिक जीवन, किसी पार्टी से भी जुड़े हैं या नहीं, ये सब बताइए।
हमने किसी पार्टी से तो अभी नहीं फिलहाल जुड़े हुए हैं, लेकिन जुड़ना तो पड़ेगा, जुड़ेंगे।
किस किस पार्टी से ऑफर आ रहा है, किसमें जुड़ना चाहेंगे?
ऑफर तो मेरा राजद से आ रहा है, राष्ट्रीय जनता दल से, और जुड़ने वाले हैं राजद में हमने जुड़ने वाले हैं।
तो राजद में जुड़ने वाले हैं आप। जी। ये बताइए कि सामाजिक क्षेत्र में कब से आप एक्टिव रहे हैं? पिछले बार आप चुनाव जीते, क्या उससे पहले भी कभी चुनाव लड़े थे?
इससे पहले पिछले पंचवर्षीय में लड़े हुए थे, लेकिन इसमें नहीं आए, लेकिन हाँ कुछ मजबूत से हमने पिछड़ गए, लेकिन इस बार हमारे पंचायत की जनता ने इस बार हमको बहुत बढ़िया मत से इस बार विजय किए हैं।
अच्छा कुछ मतों से आप पीछे रह गए।
और उसी तरह से मैं जिस तरह से बोले हुए थे उसी तरह से मैं अपना भार व्यक्त
मतलब लोगों से जो वादा किए थे उसको आप निभा रहे हैं।
निभा रहे हैं हमने।
तो अभी हम बात कर रहे थे पड़वा बेलही पंचायत के सरपंच श्री रामावतार ठाकुर जी से। वो बेलही गांव के रहने वाले हैं और एक नंबर वार्ड में ही इनका आवास है, तो उन्हीं के आवास पर अभी आए थे। तो विभिन्न जगहों के जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे बात कराते रहेंगे और बताते रहेंगे कि उनके क्षेत्र में न्याय से रिलेटेड या विकास संबंधी क्या क्या कार्य होता है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।